नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं एक बहुत इंटरेस्टिंग इशू, मैं इसको कहूंगा। <laughs> वैसे हर एक टॉपिक को मैं इंटरेस्टिंग ही कहता हूं। देखिए, अभी हाल ही में एक केस हमारे सामने आया है। एक IAS officer थे, उन्होंने इस्तीफा दिया था और इस्तीफा देने के बाद उनको लगा कि मुझे मेरी जॉब वापस चाहिए, तो उन्होंने सरकार को गुहार लगाई कि कृपया करके मेरे इस्तीफे को रिजेक्ट कर दीजिए और मुझे मेरी वापस जॉब कर दीजिए। तो यहाँ पर अब एक सवाल आता है हमारे सामने, क्या एक IAS अधिकारी जब वो इस्तीफा दे देते हैं और इस्तीफा देने के बाद उनको वापस अपनी नौकरी चाहिए होती है, तो क्या वो वापस नौकरी पा सकते हैं या नहीं? इन तमाम बातों को इस वीडियो के अंदर हम कवर करने वाले हैं। बहुत बढ़िया आपको इंफॉर्मेटिव और एक इंटरेस्टिंग वीडियो मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। अब बात करते हैं पीडीएफ की। अब बच्चों को पीडीएफ तो चाहिए होती है, पीडीएफ कहाँ मिलेगी सर? तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको कुछ भी लिखने का नहीं है, ओनली सुनने का है, मतलब सारा कुछ लिखा लिखा है आपको मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी हाल ही में देखिए, वर्ष 2019 की बात है। 2019 में कश्मीर में एक IAS अधिकारी, उनका नाम है शाह फैसल। 2019 में इन्होंने क्या कहा कि बेरोकटोक हत्याओं के विरोध में मैं अपनी सेवा यानी IAS अधिकारी के पद से अपना इस्तीफा दे रहा हूं और अब इनको वापस बहाल कर दिया गया है। तो उन्होंने 2019 में अपना इस्तीफा दिया था। अब 2019 में जब इन्होंने इस्तीफा दिया था, ये कहते हुए कि कश्मीर में बहुत ज्यादा हत्याएं की जा रही हैं, बहुत लोगों को मारा जा रहा है, बेकसूर लोगों को मारा जा रहा है और मैं इसका विरोध करता हूं। 2019 में अपना इस्तीफा देने के बाद इन्होंने एक पार्टी बनाई थी, उस पार्टी का नाम था JKPM, Jammu and Kashmir People's Movement. डेढ़ साल, तकरीबन डेढ़ साल अपना करियर, अपना लक पॉलिटिक्स में आजमाने के बाद इनका लक चला नहीं, वहां पर इनका करियर बना नहीं। तो इनको लगा कि जो मैंने जॉब इतनी मेहनत से पाई थी, 2010 के टॉपर हैं ये, कश्मीर के फर्स्ट कश्मीरी हैं ये जिन्होंने टॉप किया था 2010 के बैच में। तो इनको लगा कि जो मैंने जॉब पाई थी इतनी मेहनत से, तो कम से कम मुझे वो जॉब तो वापस मिल जाए। तो इन्होंने सरकार को गुहार लगाई थी कि मेरा जो इस्तीफा जो दो मैंने 2019 में दिया था, कृपया करके उसे रिजेक्ट कर दीजिए और मेरी जॉब मुझे वापस कर दीजिए। खैर सरकार ने इनकी सुन ली और इनको इनकी जॉब वापस कर दी गई। अब बात आती है यहाँ पर रूल्स क्या आते हैं IAS के, जो एक IAS अधिकारी है इनके लिए क्या-क्या रूल्स हैं इनके Resignation से, इनके इस्तीफे से रिलेटेड। इस बात को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। देखिए, IAS अधिकारी के इस्तीफे से संबंधित जो नियम है वो बात करते हैं। हमारे देश में जो तीन प्रमुख सेवाएं हैं All India Services, तीन प्रमुख सेवाएं कौन-कौन सी हैं? एक है IAS, Indian Administrative Service, एक है IPS, इंडियन पुलिस सर्विसेज, एक है IFS, ये है इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज। अब इन तीनों सर्विसेज हैं यानी All India Services हैं, इनको एक रूल है, उस रूल का नाम है All India Services Death cum Retirement Benefit Rule 1958। यहां पर लिखा हुआ है All India Services Death cum Retirement Benefit Rule 1958।
इसके तहत इनको गवर्न किया जाता है या फिर कहें इसके इस रूल के तहत इन सर्विसेज के इस्तीफे को चलाया जाता है। यहां पर रूल नंबर फाइव का क्लोज वन और रूल नंबर फाइव का क्लोज वन का सब क्लोज ए, इसके तहत यहां पर इस्तीफे की बात की गई है। और भी जो अन्य जो केंद्रीय सेवाओं से संबंधित अधिकारियों के इस्तीफे भी इसी तरह के नियम होते हैं यहाँ पर। अब बात करते हैं, आपको नियम पता चला कि कौन से नियम के तहत इस्तीफे को देखा जाता है। अब एक IAS अधिकारी का इस्तीफे का मतलब क्या होता है? एक अधिकारी जब इस्तीफा देता है तो उसका एक्चुअल में क्या मीनिंग निकलता है? देखिए, इस्तीफा इस्तीफा जो है या Resignation जो है एक फॉर्मल इंटीमेशन है, एक लिखित इंफॉर्मेशन दी जाती है। इंफॉर्मेशन क्या कहा जाता है एक अधिकारी के द्वारा कि मैं अभी या तो तुरंत या फिर आने वाले एक डेट दे दी जाती है भविष्य में कि इस डेट को मैं अपनी जॉब छोड़ना चाहता हूं। औपचारिक तौर पे यह सूचना दी जाती है, लिखित होती है और इसमें स्पष्ट रूप होता है, स्पष्ट बताया होता है, बिना कोई शर्त के होता है। और एक चीज ध्यान रखनी है, जो इस्तीफा होता है, जो Resignation होता है, वो डिफरेंट है एक जो गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम चलाई जाती है VRS यानी Voluntary Retirement Scheme. ये जो स्कीम है और इस्तीफा, ये दोनों ही अलग अलग है। क्या फर्क आता है इनके अंदर? देखिए, जब कोई अधिकारी इस्तीफा देता है तो सरकार की तरफ से कोई भी बेनिफिट नहीं मिलता, लेकिन VRS स्कीम के तहत, VRS के स्कीम के तहत कोई रिटायरमेंट होती है तो वहां पर उनको पेंशन के वो हकदार होते हैं, लेकिन इस्तीफे में नहीं होते, कोई भी इवन सिंगल बेनिफिट नहीं दिया जाता यहाँ पर। अब बात आती है यहाँ पर इस्तीफा किसको प्रस्तुत किया जाता है। स्टेट डेप्यूटेशन के मामले में बात करें यानी राज्य प्रतिनियुक्ति के मामले में बात करें तो राज्य के मुख्य सचिव को दिया जाता है यानी चीफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को दिया जाता है। अब बात करें केंद्रीय प्रतिनियुक्ति का मामला यानी केस ऑफ सेंट्रल डेप्यूटेशन की बात करें तो वहां पर संबंधित मंत्रालय या विभाग के जो सेक्रेटरी हैं उनको ये दिया जाता है। अब इसके बाद जब इस्तीफा दे दिया, इस्तीफा देने के बाद आगे की प्रक्रिया क्या होती है, राज्य स्तर पर बात करते हैं। देखिए, राज्य जांच करते हैं क्या अधिकारी के खिलाफ कोई बकाया तो नहीं है, साथ ही साथ वहां पर उनके खिलाफ कोई भ्रष्टाचार का केस चल रहा है या फिर इसके अलावा कोई और अलग इंक्वायरी चल रही है, उससे संबंधित कोई मामला पेंडिंग तो नहीं है। और यदि ऐसा मामला पाया जाता है तो आमतौर पर इस्तीफा खारिज कर दिया जाता है। एक बात होगी हमारे सामने क्लियर कि IAS अधिकारी के खिलाफ कोई भी जो अधिकारी जिसने इस्तीफा दिया तो उनके खिलाफ कोई भी मामला चलना नहीं चाहिए, बिल्कुल एकदम क्लीन चिट होनी चाहिए, तब जाके उनका इस्तीफा आगे जाके सेलेक्ट होगा, वरना वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब केंद्रीय स्तर पर बात करें यानी हमने राज्य स्तर पर बात कर ली, अब सेंट्रल लेवल पे आते हैं। अधिकारी के त्याग पत्र से संबंधित अब क्या होता है कि आ, उनको अनुशंसा प्राप्त होने पर के बाद ही सक्षम प्राधिकारी जो एक कंपिटेंट अथॉरिटी होती है, यानी केंद्र सरकार होती है, जो एक स्टेट, जो एक कैडर होता है, कैडर से रिकमेंडेशन मिलने के बाद एक IAS अधिकारी ने अपना इस्तीफा दे दिया, तो कैडर से रिकमेंडेशन मिलने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट के पास वो इंफॉर्मेशन आती है, इस्तीफा आता है, तो वहां पर एक, एक कहें कि एक अथॉरिटी होती है, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होती है, वो जांच करते हैं, वो विचार करते हैं कि क्या इनका इस्तीफा एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और ये सक्षम प्राधिकारी यानी ये जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होती है ये कौन होती है? देखिए तीन हमारे सामने सर्विसेज हैं, एक है IAS, एक है IPS और एक है IFS। इन तीनों सर्विसेज की जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो अलग अलग है। IAS की जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो आती है ministry of state at the department of personnel and training, यानी डीओपीटी आती है, जो IAS के मामले को संभालती है। IPS के लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स आती है। यहां पर IFS के लिए ministry of environment, forest and climate change, यहां पर IFS आती है, IFS के लिए आ जाती है। और इवन अब बात देखें डीओपीटी, जो डीओपीटी के जो चार्ज होते हैं as a ministry in charge of DOPT, prime minister जो होते हैं वो डिसीजन लेते हैं IAS के लिए। तो कितनी इंपॉर्टेंट ये अथॉरिटी आप समझ सकते हैं कि जहां पर इन्वॉल्वमेंट है सीधा प्रधानमंत्री जी का। अब इनके बाद इस्तीफा स्वीकार या अस्वीकार करने की परिस्थितियां बात कर लेते हैं। या तो हो जाता है कि बिल्कुल क्लियर है, उनका कोई बकाया नहीं है, उनके खिलाफ कोई भी केस नहीं चल रहा है, तो वो यहां पर जांच करने के बाद सब कुछ सही निकलता है, तो वहां पर उनको इस्तीफा मंजूर कर लिया जाता है और वो अपनी सेवा से वहां पर हट सकते हैं। अब स्वीकार करने से संबंधित हम बात करते हैं रिगार्डिंग एक्सेप्टिंग। जब एक सरकारी कर्मचारी जो निलंबन के अधीन है, यानी जिनका सस्पेंशन चल रहा है, तो वहां पर जब वो रिजाइन प्रस्तुत करते हैं तो जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उस सरकारी कर्मचारी के खिलाफ मामले की जांच करते हैं कि इनके खिलाफ कोई मामला चल तो नहीं रहा है और इनका इस्तीफा स्वीकार करना क्या पब्लिक इंटरेस्ट में सही है या नहीं है, यानी जनहित में सही रहेगा या नहीं रहेगा, इस बात की जांच की जाती है। और अस्वीकार करने के संबंध में देखिए, अधिकारी के खिलाफ अगर कोई मामला चल रहा है, उनके खिलाफ कोई ऐसा कोई मामला आया जो पेंडिंग है या अभी भी केस वो कंटिन्यू है, तो सीधे तौर पर जो इस्तीफा है वो अस्वीकार कर दिया जाएगा। और इस मामले में केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी सी वी सी वी सी यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, इसकी सहमति प्राप्त की जाती है। सरकार यह भी जांच करती है कि जिस अधिकारी ने जो इस्तीफा दिया है, क्या यहां पर इनके इन्होंने कोई बॉन्ड तो साइन नहीं कर रखा सरकार के साथ कि इस स्पेसिफिक नंबर ऑफ ईयर के लिए वो सरकार के साथ काम करेंगे। ऑब्वियसली जैसे हम प्राइवेट कंपनी के पास जाते हैं तो प्राइवेट कंपनी हमारे से बॉन्ड साइन करवाती है कि आप इतने टाइम तक जॉब नहीं छोड़ सकते हो, अब छोड़ दी होगी तो वहां पर कुछ कंडीशंस वहां दी होती हैं। ऑब्वियसली ऐसी सरकार के साथ भी बॉन्ड साइन किए जाते हैं। साथ ही साथ इन्होंने कोई स्पेशल ट्रेनिंग तो नहीं ले रखी है यहाँ पर, वो ये भी देखते हैं कि इन्होंने कोई स्कॉलरशिप ली है स्टडी के लिए, तो इन तमाम चीजों की जांच की जाती है। कोई इतना आसान नहीं होता इस्तीफा देना।
अब बात करते हैं इस्तीफा प्रस्तुतिकरण के बाद वापस लेने के बारे में। ये तो हो जाता है सारा का सारा इस्तीफा दे दिया, जांच कर ली, जांच करने में सारी चीजें क्लियर निकल रही हैं तो इस्तीफा एक्सेप्ट हो जाएगा। अब बात करें किसी ने इस्तीफा दे दिया, अब इस्तीफा देने के बाद उनका मन किया कि नहीं मुझे मेरी जॉब वापस चाहिए, मैं इस्तीफा वापस लेना चाहता हूं। क्लियर, जैसे शाह फैसल जी ने किया। देखिए यहां पर एक संशोधित डीसीआरबी नियमों के नियम फाइव वन ए वन के अनुसार केंद्र सरकार किसी अधिकारी को जनहित में अपना इस्तीफा वापस लेने की अनुमति दे सकती है। यानी सेंट्रल गवर्नमेंट ये अधिकार देती है एक अधिकारी को कि अगर आप पब्लिक इंटरेस्ट में अपना वह इस्तीफा वापस लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं विड्रॉ करना है इस्तीफे को, तो आप कर सकते हैं। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है जिस तारीख को इस्तीफा दिया था, यानी इस तारीख को इस्तीफा दिया था, अब यहां पर वापस लेने का, अब उनको लगा कि नहीं अब मुझे वापस लेना है, यानी अब मान लेते हैं ये दो डिफरेंट, ये ए और ये बी, ए तारीख होगी कुछ और यहां पर बी तारीख होगी। ए तारीख को जब इन्होंने इस्तीफा दिया और बी तारीख को इनको लगा कि नहीं मुझे मेरी जॉब वापस चाहिए और इनको वापस बहाल भी कर दिया जाता है, तो इन दोनों डेट्स के बीच में नब्बे दिन का डिफरेंस नहीं होना चाहिए। तो एक तो चीज ये होगी, यानी तीन महीने का ज्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, तीन महीने के अंदर अंदर अपना वो इस्तीफा वापस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप शाह फैसल जी के केस में देखेंगे तो डेढ़ साल है इनका, तो इसके बारे में भी बात करेंगे। अब देखिए इस्तीफा वापस लेने के अनुरोध में केंद्र सरकार स्वीकार नहीं की, नहीं किया जाएगा यदि अब किसी ने कहा कि मुझे इस्तीफा वापस वापस कर दीजिए, रिजेक्ट कर दीजिए, मुझे मेरी जॉब वापस चाहिए, तो सरकार किस मामले में इस्तीफा रिजेक्ट नहीं करेगी या फिर कहेंगे कि हम वापस नहीं ले सकते। अगर ऑल इंडिया सर्विसेज में जो भी अधिकारी है किसी भी राजनीतिक दल या राजनीति में भाग लेने वाले किसी भी संगठन से जुड़े तो वो अपनी सेवा या पद से इस्तीफा देते हैं। तो अगर ऐसा कुछ पाया जाता है तो सरकार वहां पर इनके जो अनुरोध है वो यानी इस्तीफा वापस लेने का अनुरोध वो स्वीकार नहीं करेगी सरकार। या फिर वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में किसी भी तरीके से भाग लेते हुए मिल जाए, आंदोलन में भाग लेते हुए मिल जाए, तो वहां पर भी सरकार यहां पर इनके इस्तीफे को ये कहे कि मेरा इस्तीफा रिजेक्ट कर दीजिए, तो वो उनकी गुहार को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब यहां पर एक तरीके से ध्यान रखना है, Resignation will be deemed to have been automatically withdrawn. एक जो आ, उन्होंने इस्तीफा दिया, यदि कोई अधिकारी जिसने अपना त्याग पत्र प्रस्तुत किया है तो जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है द्वारा उसकी स्वीकृति से पहले उसे वापस लेने की लिखित सूचना भेजता है कि मुझे मेरा जो त्याग पत्र है उसे विड्रॉ करना है, तो वो माना जाएगा कि उस त्याग पत्र को स्वतः ही वापस लिया हुआ समझा जाएगा। क्लियर। अब बात आती है यहां पर शाह फैसल के मामले में। देखिए इन्होंने 2019 में रिजाइन दिया था 9 जनवरी 2019 को। उनका जो Resignation है वो प्रोसेस वाज नॉट प्रोसेस्ड, आगे बढ़ाया ही नहीं गया। His executive record sheet on DOPT, यानी डिपार्टमेंट, ये जो हमने पढ़ा था ना, जो इस्तीफे को सब कुछ ये संभालती है IAS से रिलेटेड, तो इनकी वेबसाइट के ऊपर यहां पर इनकी कोई पोस्टिंग की डिटेल तो नहीं मिलती है, लेकिन the latest civil list of IAS officer available, यानी डीओपीटी के बाद कितने IAS officer हैं, ये एक लिस्ट जो अपडेट की गई थी 2021 में, तो जो शाह फैसल का नाम था वहां पर लिस्टेड था, लेकिन इनको कोई पोस्टिंग नहीं दी गई थी, ये नॉट अवेलेबल वहां पर ये दिखा रहे थे। तो यानी इनका जो Resignation है वो आगे प्रोसेस हुआ ही नहीं, यानी गवर्नमेंट ने अभी तक इनके प्रोसेस को, इनके Resignation को एक्सेप्ट किया ही नहीं था। जब तक एक्सेप्ट नहीं किया था तो इनके लिए दरवाजे खुले थे अपनी जॉब पाने के, तो इन्होंने उसी का फायदा उठाते हुए कहा सरकार से, कृपया करके मेरे इस्तीफे को रिजेक्ट कर दीजिए और मुझे मेरी जॉब वापस कर दीजिए। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने इनको इनकी जॉब वापस कर दी है। तो उम्मीद करता हूं कि ये पूरी वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.